जै स्री क्रिश्ना आईए सुनते हैं आज रभीवार के दिल शुर्य देव की महिमा पौरारी कथा के एंसार भगवान स्री शुर्य समस्त जीर जगत के आत्म शुरूप हैं एही अखिल स्रीष्टी के आदिकारण हैं इन्ही से सबकी उत्पत्ती हुई हैं पौरारी संदम में शुर्य देव की उत्पत्ती के अनेक प्रशंग प्राप्त होते हैं यद्यपी उन्मे वड़े घटना क्रमों में अंतर हैं किन्टु कई प्रशंग परस्पर मिलते जुलते हैं शर्वाधी प्रचलित मान्यता के अंसार भगवान सुर्य महर्शी कश्यप के पुत्र हैं वे महर्शी कश्यप के पत्नी अदीती के गर्श उत्पन हुए अदीती के पुत्र होने के कारण उनका एक नाम आदित्य हुआ पैत्रित नाम के आधार पर वे कश्यप प्रशिद्ध हुए संचेट में यह कथा इश्प्रकार है एक बाद दैत्य दानमोंने मिलकर देवताओं को पराजित कर दिया देवता घोर संकत में पढ़कर इधान धन भटकने लगे देव माता अदीती इस हार से लुठी होकर भगमान सुर्य की उपास्टना करने लगी भगमान सुर्य प्रशन होकर अदीती के समझ प्रकठ हुए उन्होंने अदीती से कहा देवी तुम चिन्था का त्याग कर दो मैं तुम्हारी इच्छा पूर करूंगा तथा है अपने हजारहमे अंस से तुम्हारे उदर से प्रकठ होकर तेरे पुत्रों की रच्छा करूंगा इतना कहकर भग्मान शुर्य अंतर ध्यान हो गए कुछ समय के उप्रान देवी अदीती गर्व होती हुए संतान के प्रती मुह और मंगल काम्या से अदीती अनीप्रकार के ब्रत उफुआश करने लगी महार से कस्यब ने कहा अदीती तुम गर्व होती हो तुम्हें अपने सरीर को शुखी और पुष्ट रखना चाहिए परतु या तुम्हारा कैशा भुवेख है कि तुम गर्वास के द्वारा अपने गर्वांड को ही नश्ट करने पर तुली हो अदीती ने कहा श्वामी आप चिंता न करें मेरा गर्व साथ छाथ शुरी सक्ति का प्रशाद है यह सदा विनाशी है समयाने पर अदीती के गर्व से भगवान सुर्य का प्राकट्य हुआ और भाद में वितिताओं के नायक बने उन्होंने दीव संत्रु अशुरु का शंगार किया भगवान सुर्य के परिवार की बिश्टित कथा भविश्य पुरार, मतस्य पुरार, पद्व पुरार, ब्रह्म पुरार, मारकंडे पुरार तथा साम पुरार में वडित है ब्रह्म विश्टु मही सारी दिवगरों का बिना साधना एवं भगवत क्रिपा के प्रत्यच दर्शन होना शंभव नहीं है सास्त्र के आज्यान सार किवन भामना के द्वारा ही ध्यान और शमाधी में उनका अनभव हो पाता है किन्तु भगवान शूर्य नित्य सबको प्रत्यच्छ दर्शन्देते है इसलिए प्रत्यच्छ देव भगवान शूर्य की नित्यव पाष्णा करनी चाहिए बैदिक सुत्तों पुरारों तथा आग मादि ग्रन्थों में भगवान शुर्य के नित्याराधना का निर्देश है मंत्र महो नधी तथा विधाड़ों में भगवान शुर्य के दो प्रकार के मंत्र मिलते हैं प्रथम मंत्र ओम घ्रिली शुर्य अदित्यार तथा दुतिय मंत्र ओम घ्रिली शुर्य अदित्यार स्रीहि महालच्मी प्रियच्छ भगमान सुर्य के अर्धिदान की विशीस महत्वा है प्रतिवी प्रातर का रत्चंदनादिसी मंडल बनाकर तथा ताम्र पात्र में जल लाचंदन चावल रत्पुष्प और कुसाधि रखकर शुरी मंत्र का जब करते हुए भगमान सुर्य को अर्धिदेना चाहिए शुर्यार का मंत्र ओम एही शुर्य सहस्त्रांसो तेजुराशे जगत्पते अनुकंपैमा भक्तया ग्रिहारध्य दिवाकर है अर्धदान से प्रशंगों कर भगमान सुर्य आयू आरोग्य धन धान्य यश्ट बिद्या शवभाग्य मुक्ती सब कुछ प्रदान करते हैं भगवान विराट के नित्र से जिनकी अभिव्यक्ती है जो लोग लोचर के अधी दीरता हैं जो उपाशना करने पर समस्त्रोगों नेत्र दोशों ग्रह पिलाओं को दूर करके उपाशक के शंपूर कान नामों पूर करते हैं अनाधिकाल से भातिय कर्म निष्ट द्विजादी जिन्हें प्रतीदी अपनी अधर जली निवीदित करते हैं जो समस्त्राचर जगत के जीवन दाता और शंपूर प्राव्यों के अराध्य हैं उन्च्योतिधन, जीवन, उश्रता और ज्ञान के शलू भगवान सुर्य नारायर को हमारा सत्सत नमन द्रिष्य सुर्य मंदल उनका एक स्थूर निवाश है बिश्यो में कोटी कोटी सुर्य मंदल हैं विज्ञान आकास गंगा के प्रतेक तारग को शूर्य कहता है हमारे गगन की आकास गंगा के पीछे कितने ही निहार का मंदल है सब आकास गंगा हैं, सब सुर्यों से जगमगाती है कोई नहीं जानता उनकी संख्या कितनी है उन सब सुर्यों के अरिष्ठाता भगवान नारायर ही है स्री सुर्यों नारायर की खराधना इसी रूप में अराधक करते है महर्षी कस्यव लोग पिता है उनकी पत्नी दियों माता अधीती के गर्व से भगवान बिराट के लेत्रों से ब्यक्त सुर्य देव जगत में प्रकठ हुए शुर्य मन्बल का द्रिश्य रूप भवतिक जगत में उनकी दिनी है बिश्व कर्मा की पुत्री संग्या से उनका पल्रेग हुआ संग्या के दो पुत्र और ये कर्ण्या हुए स्राधदे वैवश्मनू और यम्राज तथा यम्राजी संग्या भवाग्मा सुर्य के तेज को शहन नहीं कर पाती थी उसलिए अपनी छाया उनकी पास छोड़ दी और श्वय घोरी का रूप धारण करके तब करने लगी उस छाया से सनस्चर सावाडी मनू और तपती नाम की कर्ण्या हुई भग्मा सुर्य ने जब संग्या को तब करते देखा तो उन्हें दुष्ट करके अपने यहां लड़े आये संग्या के बढ़वा घोरी रूप से अश्विनी कुमार हुए त्रेता में कपी राज सुद्री अवद्वापर में महारती कर्ण्या भग्मान सुर्य के अंस से ही उत्पन हुए पच्छी राज गरूर के बड़े भाई बिन्तानंदर अरूर जी भग्मान सुर्य के रत को हागते हैं रत में साथ उज्वर घोले दूते हैं अहरनिस यह रत पूर्वेक से चलता रहता है शौर्य सिधान्त भी वस्तुतर शुर्य को गती सील मानता है भग्मान के महान विद्यवान अभी परस्पर इस संबंद में शहमत नहीं है उनका अन्वेशर चल रहा है नित्य नए सिधान वहां बनते जा रहे है भग्मान सुर्य अपने रध्पर आशिन अभी सांत भाव से मेरू की प्रदिछुडा करते रहते है उन्हें के द्वारा दिन रात्रे मास, रितू, अयन वर्षाध का विभाग होता है वहीं विशाओं के भी विभाजक है भग्मान सुर्य की मुपाशना बारा महिनों में बारा नामों से होती है उस्ष में उनके पार्षद भी परवर्दित हो जाते है इन पार्षदों में रिशी अपसराएं गर्धर्व, राचस, भल और नाग है रिशी रत से आगे चलते हैं, भग्मान की इस्थुती करते हैं, गर्धर्व गान करते हैं, अपसराएं नास्ती हैं, राचस रत को पीछे से ठेलते हैं, भल रत योज़क बनते हैं, और नाग रत को ली चलते हैं संध्या भग्मान आदित्य की ही उपाशना हैं, और वह बीचाति मात्र का एक अनिवाल करतब्य हैं